हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Panto CLASSES में। मैं LAVKUSH PATEL और मैं आपको AGRICULTURE की NEM RAJ SUNDA सीरीज़ को स्टार्ट कर रहा हूँ। हालांकि आज ये पहला क्लास है और आज हम सिर्फ इसका जो पहला चैप्टर है वो पढ़ेंगे। देखिए क्या है पहला चैप्टर। यहाँ पर हम लोग पहला चैप्टर देख रहे हैं कि पहला इसका चैप्टर है इवोल्यूशन एंड हिस्ट्री। तो इवोल्यूशन एंड हिस्ट्री में हम क्या पढ़ेंगे, हम ये पढ़ेंगे कि जो AGRICULTURE के टर्म है वो टर्म कैसे आए हैं और ये टर्म जो है कि किस किस वर्ड से आए, लैटिन वर्ड से आए, ग्रीक वर्ड से आए, इन सबको समझेंगे। इससे पीछे का कॉन्सेप्ट भी समझेंगे साथ साथ। देखिए पहला वर्ड है यहाँ पे AGRICULTURE। तो AGRICULTURE जो वर्ड है वो कौन सा है, वो लैटिन वर्ड से आया है, ठीक है। वो किससे आया है, लैटिन वर्ड से। तो लैटिन वर्ड्स, इसका दो वर्ड्स, ये दो वर्ड से मिलकर बना है। एक है एगर, एगर मीनिंग होता है सॉइल, ठीक है। एगर का मीन्स क्या होता है, सॉइल, एंड कल्चरा मीन्स होता है कल्टीवेशन, यानी कि जो हम सॉइल में कल्टीवेशन कर रहे हैं वो क्या है, वही तो AGRICULTURE है, सॉइल में कल्टीवेशन। ये हो जाए, ये आपका बाईलैंग्वेज सीरीज है, इसमें आप हिंदी में भी पढ़ सकते हैं कि कृषि लैटिन शब्द आगर का अर्थ है मिट्टी और खेती का अर्थ है खेती, ठीक है, यानी कल्चरा का अर्थ है खेती। एफ दूसरा वर्ड है एग्रोनॉमी। एग्रोनॉमी जो है वो ग्रीक वर्ड से आया है, एग्रोस जिसका मतलब होता है फील्ड, एंड नोमोस का मतलब होता है मैनेज, यानी हम फील्ड को किस तरह से मैनेज कर रहे हैं ये इसमें एग्रोनॉमी में बताया जाता है, ठीक है। एग्रोज मतलब फील्ड एंड नोमोस मतलब प्रबंधन। फिर तीसरा है हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर जो वर्ड आप देख रहे हैं, एक चीज़ कॉन्सेप्ट में बताना चाहता हूँ कि देखिए एक होता है कल्चर, जिस वर्ड के पीछे अगर कल्चर लगा हो वो वर्ड ऑलमोस्ट जो कि लैटिन वर्ड से ही आया होता है। और जिस वर्ड के पीछे लॉजी लगा हो या लॉजी लगा हो या नॉमी लगा हो, ठीक है, तो ऐसे वर्ड जो होंगे वो किस तरह के वर्ड होंगे, वो ग्रीक वर्ड होंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट इसके पीछे कि जिस वर्ड के पीछे ये दिख रहा है आप, ये कल्चर लिखा हुआ है ये, और ये कल्चर लिखा है ये लैटिन वर्ड होगा, और जो नोमी है या लॉजी है, जैसे बायोलॉजी है, ठीक है, तो आप बायोलॉजी में देखो, बायोलॉजी में ये लास्ट का जो लॉजी दिख रहा है आपको, ये लॉजी का मतलब क्या होता है, ये लॉजी का मतलब है कि वो क्या, कौन से वर्ड से है, वो ग्रीक वर्ड से आया है। ओके बच्चों, इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब चलिए आगे चलते हैं।
नेक्स्ट है सॉइल। सॉइल आप पढ़े होंगे, जानते होंगे, सॉइल मतलब होता है मिट्टी, मृदा, ठीक है। सॉइल है लैटिन वर्ड से आया हुआ शब्द, सोलम से आया है। किससे आया बच्चों? सोलम से आया है, जिसका मतलब होता है ग्राउंड, एक फर्श, एक भूमि या ज़मीन कहते हैं इसको, ठीक है। यहाँ देख रहे हो ज़मीन, ठीक है। तो ये लैटिन सॉइल किस वर्ड से आया? सोलम, जिसका मतलब होता है ग्राउंड। ये नीचे ग्राउंड आपको जो भी दिख रहा है ये सभी सॉइल ही है, ठीक है। और कुछ फर्टाइल होते हैं, कुछ बिना फर्टाइल होते हैं, तो वो सॉइल के कैटेगरी में हम डेफिनेशन पढ़ेंगे कि क्या है वो। सेकंड आता है मानसून। देखो बच्चों, मानसून जो है वो अरबिक वर्ड है, ये अरब अरब से आया है। जब अरब के लोग आए थे तो उन्होंने मानसून वर्ड को दिया, जिसमें कि इनका अरबी शब्द मौसिम से लिया गया, मौसिम, जिसका अर्थ होता है ना मौसम। मौसम एक ऐसा वर्ड हो गया तब ये अरबी वर्ड हो गया, ठीक है, ओके। ये क्वेश्चन में पूछा भी जाता है, कई सारे EXAM पूछा जाता है मानसून कैसा वर्ड है, तो ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करेगा। एक होता है बायोडायनेमिक्स, ठीक है। आप जानते हैं ये बायोडायनेमिक्स है तो ये ग्रीक वर्ड से आया है। बायोज मतलब आप सब जानते हैं लाइफ, बायोज मतलब लाइफ, एंड डायनामिक्स मतलब क्या होता है एनर्जी, यानी कि जो बायो में एनर्जी आते हैं, जैसे कि एटीपी है, ठीक है, एटीपी वगैरह है, ये ये सब क्या है, ये तो एक तरह के एनर्जी ही है, तो ये बायो एनर्जी कहलाएंगे, जिसका मतलब होता है बायोडायनेमिक्स। नेक्स्ट आते हैं बच्चों, नेक्स्ट है truck truck gardening. Truck gardening French word है, ठीक है, जिसका ट्रक का मतलब होता है टॉर्करर, ठीक है, टॉर्करर होता है, और इस जिसका मीनिंग होता है बार्टर या एक्सचेंज। बार्टर सिस्टम आप लोग जानते हैं पहले, बार्टर सिस्टम यहाँ मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि जो बार्टर सिस्टम है इसका मतलब होता है कि आप, आप जो है एक, एक आर्टिकल या कोई सामान जो है कि आप देते हैं किसी सामान के बदले, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपके पास आ, वीट हुआ है, ठीक है, आपके खेत में वीट हुआ है और आपको ज़रूरत है राइस की, तो जिस आ, लेकिन जो राइस वाला है उसको ज़रूरत हो वीट की, इसमें दोनों की ज़रूरत होनी चाहिए, फिर फुल होनी चाहिए। जैसे कि अगर राइस वाला है तो उसको वीट चाहिए और वीट वाले को राइस चाहिए, तभी ये बार्टर सिस्टम हो सकता है। इसके ये लाभ और हानि दोनों है इसमें। पर तो जो बार्टर है वो ट्रक गार्डनिंग में फ्रेंच वर्ड जो टॉर्कर है इसका मतलब होता है बार्टर या एक्सचेंज, ठीक है, जिसको टर्क ट्रक बागवानी भी कहा जाता है। नेक्स्ट आता है बच्चा नेमेटोड। नेमेटोड एक तरह का ये आपको एंटोमोलॉजी में मिलेगा ये वर्ड। नेमेटोड होते हैं जो कि सॉइल में पाए जाते हैं। ये नाम जो आया है बच्चों वो ग्रीक वर्ड से आया। नेमा, नेमा का मतलब होता है थ्रेड, यानी कि धागे के स्ट्रक्चर के जैसा, ठीक है।
एक धागे के स्ट्रक्चर के जैसा होता है ये। और ट्वाइड मतलब होता है फॉर्म, यानी धागे के रूप में या फॉर्म में रूप के जैसा होता है। पेडोलॉजी ग्रीक वर्ड है, पेडोन का मतलब होता है सॉइल या अर्थ। पेडो का मतलब क्या होता है? सॉइल या अर्थ, ठीक है। आप जब सॉइल साइंस पढ़ेंगे तो उसमें एक आता है पेडोलॉजी, तो पेडोलॉजी में आप पढ़ते हैं कि सॉइल का फॉर्मेशन वगैरह कैसे होता है, उस बारे में पढ़ते हैं, ठीक है बच्चों। चलें नेक्स्ट, अब है मार्केट। आप जब एग्रीकल्चर में पढ़ेंगे तो एग्रीकल्चर में एक टर्म आता है मार्केट, ठीक है। आप सभी जानते हैं बाजार यानी मार्केट क्या है। मार्केट शब्द जो आया है वो लैटिन वर्ड है, ठीक है। लैटिन वर्ड कौन सा है? मार्केटस। ये यूरोपियन वर्ड है। जब यूरोपियन, यूरोप में लैटिन वर्ड का यूज था तो उसे मार्केट, मार्केटस कहा जाता था मार्केट को, ठीक है। मार्केट का मीनिंग होता है प्लेस ऑफ ट्रेड, एक ऐसा जगह जहां व्यापार का स्थान, ये जहां व्यापार का सारी प्रक्रियाएं, अ, संचालित होती हैं उसको क्या बोलते हैं? मार्केट, ठीक है। नेक्स्ट है, अ, इवोल्यूशन। इवोल्यूशन मतलब जानते हैं आप लोग, क्रांति। लेकिन ये आया कहाँ से ये वर्ड है? ये लैटिन वर्ड है, ठीक है। और लैटिन वर्ड इवोल्यूशो मतलब होता है अनरोलिंग और रोलिंग आउट, ठीक है। अनरोलिंग और रोलिंग आउट, इसका मतलब समझ रहे हैं कि नहीं? नेक्स्ट देखिए 17 है एंजाइम। एंजाइम, अ, जो कि ये ग्रीक वर्ड है, एन मतलब होता है इन और जाइम मतलब होता है फर, अ, फर्मेंट, यानी कि कहते हैं ना कि ये किण्वित होता है, ये फर्मेंट होता है। तो वो जो एंजाइम है उसका मेन काम ही है चीज़ों को फर्मेंट करना या उसको पचाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, एक टर्म है क्रेडिट। क्रेडिट का मतलब आप सब जानते हैं, क्रेडिट को आम भाषा में कहा जाता है लोन, ठीक है। आप लोन के नाम से इसे जानते हैं। इसका ये लैटिन वर्ड, आप याद कर लीजिए कि क्रेडिट कैसा वर्ड है, क्रेडिट एक, अ, लैटिन वर्ड है, ठीक है, लैटिन वर्ड है। क्रेडो का मतलब होता है I trust you, I believe you, मतलब मैं तुम पर भरोसा करता हूँ, I trust you, I trust you. उसके बाद है सोसाइटी। सोसाइटी आप सब जानते हैं समाज, ये कैसा वर्ड है? लैटिन वर्ड है, सोसिएट से लिया गया है, which is derive from the noun of socius. ये बहुत चलन में था यूरोप में, जब स-, सोशलिज्म की स्थापना होती फ्रांस और रूस में, तो ये वर्ड उसी समय से आया है। सोसाइटी मतलब क्या होता है, ठीक है। जिसका सोशियस का मीनिंग होता है कॉमरेड, वहाँ के लोगों को जो सोशल व्यक्ति होता था उसको कॉमरेड भी बोला जाता था, जिसका मतलब होता है फ्रेंड या एले, ठीक है। एक ना, फिर नेक्स्ट है 20 वाला देखिए आप, वल्गराइजेशन। वल्गराइजेशन एक फ्रेंच वर्ड है, ठीक है। वल्गराइज मतलब होता है पॉपुलराइज, ठीक है, किसी का लोकप्रिय होना। ओके बच्चों, अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है सेल। सेल आप लोग बहुत ही फेवरेट चैप्टर है, AGRICULTURE का सेल। आप पढ़ेंगे इसमें बॉटनी में भी सेल पढ़ेंगे, सेल बायोलॉजी में भी पढ़ेंगे। ये लैटिन वर्ड है बच्चों, लैटिन वर्ड सेलुला से आया है। मीनिंग होता है स्मॉल कंपार्टमेंट, एक छोटा सा एक डब्बा, ठीक है। इसको क्या, क्या समझ सकते हैं, एक छोटा सा डिब्बा। ये देखिए यहाँ पे आप, ये छोटा सा डिब्बा या कंपार्टमेंट कहते हैं। एक सेल क्या है, एक तरह का कंपार्टमेंट है, ठीक है। उसके बाद देखिए ट्वेंटी टू का यहाँ पे इसमें आ गया है in vivo and in vitro. In vivo in vitro ये कैसा वर्ड है, ये लैटिन वर्ड है, ठीक है। इसका अर्थ होता है, इन विवो का अर्थ होता है जीवित के भीतर, यानी कि विद इन द लिविंग, जीवित के भीतर, लिविंग के अंदर। एंड इन विट्रो का मतलब होता है विद इन द ग्लास, यानी किसी ग्लास के अंदर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है प्लास्टिड। प्लास्टिड जो है एक तरह का ग्रीक वर्ड है। प्लास्टिकस मीनिंग आया फॉर्म्ड और मोल्डेड। मोल्डेड मतलब होता है कि जो आ, एक तरह से कवर हो उसमें, ठीक है, मोम लाइक स्ट्रक्चर से उसमें कवर होगा। फिर उसके बाद है एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी का मतलब होता है, एंटोमोलॉजी का मतलब होता है कीट विज्ञान। कीट विज्ञान जो कि एंटोमोलॉजी है वो ग्रीक वर्ड से आया है। एंटेमो मतलब होता है इंसेक्ट एंड जिसका मतलब होता है cut into section and logos का मतलब होता है डिस्कोर्स, यानी जिस सर, जिस जिस भी जीव का शरीर जो है, ठीक है, शरीर अगर उसका खंडित है, ठीक है, खंडित है तो वो क्या होगा, वो इंसेक्ट होगा और उसको इसका अध्ययन किसमें होगा, एंटोमोलॉजी में होगा, ठीक है। इतना समझ में आया बच्चों? चलिए आगे नेक्स्ट। फिर है आर्थो। आप आर्थ्रोपोडा इसको पढ़ेंगे एंटोमोलॉजी वाले ही पोर्शन में, ठीक है। आर्थ्रोपोडा का मतलब ये जो वर्ड आया है वो ग्रीक वर्ड से आया है। आर्थो मतलब होता है सेगमेंटेड, यानी कि खंडित। सेगमेंटेड का मतलब क्या होता है, खंडित। और पोडोस का मतलब होता है लेग, यानी कि जिसके पैर, ठीक है, पैर क्या हो, खंडित हो, जिसके पैर खंडित हों वही क्या होंगे, वो आर्थ्रोपोडा कैटेगरी में जाएंगे। या आप जब एंटोमोलॉजी सिलेबस में पढ़ेंगे तो इसको बहुत डिटेल से पढ़ा जाएगा, ठीक है। एक फिर नेक्स्ट है फाइटोपैथोलॉजी। फाइटोपैथोलॉजी का मतलब क्या है, इसमें तीन वर्ड है। फाइटो का मतलब देखिए, फाइटो मतलब होता है प्लांट, ये देखिए लिखा है फाइटो मतलब प्लांट, पैथोज मतलब होता है एलिमेंट और लॉगस में होता है नॉलेज। पैथो यानी कि पैथो, फाइटोपैथोलॉजी का मतलब होता है पादप प्रकृति विज्ञान। ग्रीक वर्ड फाइटोन का अर्थ है पादप रोग, ठीक है, बीमारियां, और लॉगस का अर्थ है ज्ञान, यानी पादप में जो रोग लगते हैं, पैथोलॉजी लगते हैं, पैथ लगते हैं, उनके बारे में हम क्या करते हैं, यहाँ नॉलेज होता है, उसी फाइटोपैथोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है फंजीसाइड। आप सब जानते हैं AGRICULTURE में फंजीसाइड क्या होता है, ये लैटिन वर्ड से आया है फंगस। फंगस का मतलब होता है, फंगस का मतलब फंगस ही होगा, ठीक है। एंड क्रेडो मतलब होता है, ठीक है, सॉरी साइडो मतलब होता है किल, टू किल, यानी फंगस को मारने वाला जो दवा होगा वो क्या कहलाता है, उसको फंजीसाइड कहते हैं। फंगस को मारने वाले को, ठीक है, मारने के लिए जिसका यूज होता है उसे फंजीसाइड कहते हैं, या कवकनाशी हिंदी में कहा जाता है इसे, कवकनाशी हिंदी वाले जान ले भैया। फिर इसके बाद है मेट्रोलॉजी। मेट्रोलॉजी मतलब ये ग्रीक वर्ड से आया, मेटेरो मतलब होता है एबव द अर्थ, यानी अर्थ के, ये जो अर्थ है इसके ऊपर, above the earth surface atmosphere and logy मतलब होता है इंडिकेटिंग द साइंस, यानी कि <coughs> ये जो अर्थ के ऊपर का ये पार्ट है इसमें क्या करता है, इसके बारे में ये जानकारी था। मौसम विज्ञान ग्रीक शब्द मेटेरियोरो का अर्थ है पृथ्वी के ऊपर की सतह और लॉजी का अर्थ है विज्ञान का संकेत, ठीक है। ओके, नेक्स्ट अब देखते हैं, ठीक है। आप जो है कि आज आप एक शॉर्ट में पढ़े हैं कि इवोल्यूशन क्या है, ठीक है, इवोल्यूशन पढ़े हैं और एग्रीकल्चर टर्म पढ़े हैं, ठीक है। ये टर्म जो है कि किसे कहाँ से आए हैं वर्ड, ठीक है, और ये वर्ड कहाँ से डिराइव हुए, इनका मतलब क्या है, ठीक है, इसका मीनिंग हम लोग पढ़े हैं दरअसल। अब इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे इसकी हिस्ट्री। हिस्ट्री मतलब एग्रीकल्चर कहाँ से स्टार्ट हुआ, ठीक है, एग्रीकल्चर में ये जो खेती करना था, खेती करने का प्रोसेस कब से स्टार्ट हुआ, उसके पहले जो ह्यूमन सेपियंस थे, ठीक है, वो क्या करते थे, वो कच्चे मांस खाते थे, फिर उन्होंने खेती करना सीखा, ठीक। <coughs> खेती करना सब सीखा तो खेती करते थे पहले उन्होंने क्या, वो जंगल काट करके, ठीक है, जंगल को काटते थे, काटने के बाद उसके बाद उस पर खेती करते, जिसको झूम खेती कहा जाता है, ठीक है, जिसको झूम खेती भी कहा जाता है, वो खेतों जंगलों को काट के करते थे, फिर उसे छोड़ देते जब वो अनफर्टिलाइज होता था। फिर धीरे धीरे उन्होंने जानवरों को पालना स्टार्ट किया, यहाँ से पशुपालन स्टार्ट होता है, ठीक है। ये सब हम जानेंगे उसके हिस्ट्री में। आप अगर आप चाहते हैं कि ऐसे सीरीज चलते रहे, ठीक है, हम पूरा नेमरा सुंडा कवर करेंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, Panto class को सब्सक्राइब करें एंड <coughs> अपने दोस्तों से, अपने जितने भी फ्रेंड हैं जो तैयारी कर रहे हैं B.Sc. AGRICULTURE की या एडमिशन ले चुके हैं या एडमिशन लेने वाले हैं, ठीक है, उनके लिए है ये, आप वो उनको सजेस्ट करें ये चैनल और लाइक और सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ। Okay, thank you.